इनके लबे रंगी की निठाबरे थी के जिसने तो हैं दरसल रखने तो तह करके ही चाहिए मगर यह सूरत में होते हैं धोने में नहीं होते हैं क्योंकि धोने में तो कपले लटकाए और टांगे ही जाएंगे जब तक उसका पानी नहीं निकलेगा तो अगर जो खवातिन घर के अंदर कपड़े धोती हैं निचोड़ने के बाद लटकाती हैं तो यह उस हदीस पाक के हुकम में नहीं है कि जिस हदीस पाक में कपड़ों को लटकाने से वजुदुर अलेससलाम ने मना किया है और अगर कोई इस हदीस के खिलाफ करता है तो गुनागार नहीं है मगर यह के लोगों में इल्म होता नहीं इस चीज़ की दर असल मालूमात है नहीं बहुत सारे हदीस के मसाइल ऐसे हैं कि वह आवान तक मश्हूर नहीं है मारूफ नहीं अगर उनको बताया जाता है तो उनको बहुत अजीब लगता है कि यार हमने कभी पहले ऐसा सुना नहीं है बहुत नई सी बात है इसलिए बहुत सारी बातों को जो इना इगनॉर कर दे बताया जा रहा है तो जुरूर हदीस में ऐसा होगा तो अगर को इसलामी बहन कपड़े धोकर च्छतियों पर फैला देती है तो वह कपड़ा तो ठीक है वह इसी उर्फ में फैलाया जाता और वह इस्तिमाल शुदा कपड़ा भी नहीं होता फिलाल वह धुल कर सूगरा होत कपड करें फिर आम शाम क उतारते हैं और द क्यों के इसको इसलाम शाया चाहिए तो और उसको शयतान करता है해al उसी सूरत में चाहिए कि कि कपड़ों नशाने चाहिए चाहिए नहीं बजाने चाहिए किया होता था कि जहालत के दोर में अर πα्र निजबत दूसरों लोग अपने बिस्टरह सजाते और लगाते था मेहमानें के लिए और यह फकर की बात होती थी उनके लिए का जिसके घरमें बिस्टर ज्यादा होंगे' वह अपना को जब्धा यहां पर एक तो बैड होता है उस पर जो गद्धा डलावाए वह तो मारूफ है कि वह उठाय नहीं जा सकता वह बिचा रहेगा लेगिन जहां गद्धे नहीं होते हो फरश के उपर बहुत सारे गद्धे वगेरा अलग अलग बिचा देते हैं हर गद्धे के साथ ए कि बाद लोग उस पर कबड़ा टांग देते हैं हाला कि यह अधिस पाक में मना है अब जो अमल करना चाहे वो कर ले जिसको नई बात लगे पुरानी बात लगे तो कमेंट के अंदर अपनी खुराफात निकालने से पहले उसको चाहिए कि किसी इमाम के पास जाकर इस चीज करना है अपने कमीज उतारी एसी मोड कर उसको रख दी कहने का उर्फ यह है कि उसको टांगना नहीं है सिर्फ रख देना है और रख तो आदमी खुद भी सकता बैसा नहों कि यह जिम्मेदारी भी मतलब औरत के सर पर टांग दी जाए कि मैं कपड़ उतार के उधर पहंग पुरन वार बनाया